चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा सफ़ेद न दिख के लाल दिखता है। अगर सूर्य ग्रहण लगता भी है ना, उसको डायरेक्ट नहीं देखना चाहिए। देखिएगा ना, लोग उसको पानी में देखते हैं, एक्सरे की फ़िल्म पे देखते हैं कि वो क्या है। अगर कोई एक सेब है, जिस सेब को हम लोग खाते हैं, उसको कोई चाकू से काटा है कि दांते से काटा है, पता चल जाता है कि नहीं। तो जब भी ग्रहण लगता है तो कोई भी चीज सर्कुलर पार्ट में कट रही होती है। ग्रहण लगेगा ना तो कैसा कटेगा? गोलाकार। अर्थात इससे यह सिद्ध होता है कि ग्रह कैसे है? गोल है, तभी ना उसका परछाई गोल आ रहा है। पृथ्वी चपटा रहती तो ग्रहण में आधा आधा हो जाता है इसे। तो पृथ्वी गोल है या चपटी? आप ऐसे कह सकते हैं गोल, बट है वो जियोड। तो ग्रहण भी कंप्लीट लगेगा, कभी कभी आधा ही लगेगा, वो डिपेंड करेगा कितने दोनों के बीच का एंगल है। समझ में आ गया कि नहीं आएगा? अभी बताओ बाबू, हम अगर इसको हटा देते हैं, अरे अभी क्या लग जाएगा? पूर्ण सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, पूर्ण चंद्र ग्रहण। अब समझो ध्यान से क्या होता है। पूर्ण चंद्र ग्रहण के समय क्या होगा कि चंद्रमा जो होता है ना, चंद्रमा यहाँ कई बार तो पृथ्वी के साइड साइड से ना कुछ प्रकाश चंद्रमा तक पहुंच जाता है, ये साइड साइड से कुछ प्रकाश चमक जाता पहुंच जाता है, और चंद्रमा में हल्का पहुंचता है, पूरा कंप्लीट नहीं पहुंच पाता, हल्का हल्का पहुंचता है। अब आप बताओ, अगर हल्का पहुंचा भी तो सात रंगों में कौन सा रंग पहुंचा होगा? हाँ, तो चंद्र ग्रहण के समय प्रकाश तो पहुंच ही नहीं पाता, लेकिन कुछ अगर पहुंच जाता है तो वो केवल लाल वाला पहुंचता है, क्योंकि रेड कलर का वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है। इसलिए चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा सफेद न दिख के लाल दिखता है, जिसे हम रेड मून कहते हैं। क्या कहेंगे? Red moon. तो चंद्रमा का बहुते नाम हो गया जी, रेड मून पढ़ लिए, ब्लू मून पढ़ लिए, सुपर मून पढ़ लिए। चंद्रमा समझ में आ गया कि नहीं? अब बचपन में चंदा मामा, चंदा मामा दूर के, ऐसे चंदा मामा देखते थे, अजीब ही रिश्ते बदल जाते। बचपन में माँ कहती है कि चंदा मामा, और लड़का बड़ हो जाता है ना तो चांद सी दुल्हन लाएंगे, अरे मामा था रे वो, दुल्हन बना दिया उसको। <laughs> नहीं समझे? लड़का सबका लड़की में ही कहाँ कहा जाता है कि कैसन दूल्हा लाएंगे, कमाने वाला दूल्हा लाएंगे बस। घर वालों को आपके फीलिंग से उतना ज्यादा मतलब नहीं होता है, उसको लगता है कमाने वाला रहना चाहिए, कितना पैसा कमा रहा है। जिसे लगता है कि ना इनकी लड़कियां रोटी नहीं नोट खाती है, नहीं समझे। गार्जियन, समाज पैसा प्रधान है, पुरुष प्रधान नहीं है। समाज कैसा प्रधान है? पैसा प्रधान है। चलो आगे बढ़े, तो ब्लू मून किसे कहेंगे? चंद्र ग्रहण के समय एक ही महीने में दो पूर्णिमा आए तो दूसरी पूर्णिमा को ब्लू मून कहे। रेड मून चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा लाल दिखेगा। अगर हल्का चंद्र ग्रहण है, कंप्लीट ढक दिया तो बातें नहीं है, लेकिन अगर हल्का ढका तो चंद्र ग्रहण के समय क्या हो जाता? हल्का लाल दिखा, तो उसे क्या कहेंगे? और जब उपभू होता है, उपभू जिसे हम पेरिगी कहते हैं, क्या कहेंगे? पेरिगी। तो चंद्रमा पास आ जाता है, इसलिए उसे क्या कहेंगे? सुपर मून, सुपर मून कहेंगे। समझ में आ गया कि नहीं? अब एक बात बताओ, सूर्य ग्रहण को देखो, देख रहे हो चंद्रमा की औकात है कि पूरा सूरज बदल ढक दे? <laughs> ढक सकता है? नहीं ढक सकता है। इतना औकात है कि ढक देगा? काहे नहीं ढक सकता? डिपेंड करता है कितना पास में है। वो तो एक हथेली से सूरज ढक सकते हो, नहीं ढक गया। जितना पास आएगा उसका एंगल बड़ा होते जाएगा, यहाँ पर ढक सकता है। दूर जाएगा तो कम ढकेगा। तो ये चंद्रमा अगर दूर में है तो कंप्लीट सूर्य ग्रहण नहीं लगा पाएगा, लेकिन अगर पास में है तो कंप्लीट सूर्य ग्रहण लगा देगा। लेकिन कितनों सूर्य ग्रहण लगा दे, खोपड़िया पे नहीं ना आ जाएगा चंद्रमा, क्योंकि उसकी फिक्स दूरी है तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर, इतना से तो पास नहीं आ सकता है। तो चंद्र अगर सूर्य ग्रहण लगता भी है ना तो साइड साइड वाला दिख रहा होता है, साइड वाला दिख रहा होता है। और इससे जो प्रकाश आता है वो इससे डाइवर्टेड होके एक केंद्रीकृत हो जाता है, हल्का सा डाइवर्ट होकर केंद्रीकृत हो जाता है, जिस वजह से उसको डायरेक्ट नहीं देखना चाहिए, क्योंकि वो क्या है, मुड़ के एकदम बहुत तेज आ गया है। तो देखिएगा ना, लोग उसको पानी में देखते हैं या कोई वेल्डिंग मारने वाला चश्मा पहन के देखते हैं, एक्सरे की फिल्म पे देखते हैं, लोग उसको देखते हैं। लेकिन देखते क्यों हैं? ऐसा लगता है चंद्र ग्रहण के समय। अब बड़ा अजीब माना जाता है ग्रहण को, ग्रहण को अच्छा नहीं माना जाता है ना, हम्म, अशुभ माना जाता है, ग्रहण को अशुभ माना जाता है। हाँ, खाना पीना नहीं खाया जाता है, बचा हुआ खाना फेंक दिया जाता है, नहा के खाया जाता है। बहुत दिक्कत हो गया था ग्रहण के समय, समझ में? हाँ ठीक है, ठंडी में ग्रहण न लगे हो, हाँ, और उसको ठंडी गर्मी से क्या मतलब है, लगबे करेगा।